arvind kejriwal इस्तीफा देने के बाद बीजेपी के खिलाफ janta ki adalat में पहुंच गए। मसलन केजरीवाल थोड़ी देर पहले jantar mantar पहुंचे और इस दौरान उन्होंने हाथ में झाड़ू उठाकर बीजेपी के खिलाफ लड़ाई तेज करने का संकेत दिया। केजरीवाल ने अपने अगले एक्शन प्लान का भी ऐलान किया। केजरीवाल ने बीजेपी से पांच सवाल पूछे, माफ कीजिएगा बीजेपी से ज्यादा सीधे तौर पर आरएसएस से पूछे और कहा कि वो नवरात्र के दौरान अपना बंगला छोड़ देंगे, आप लोगों को किसी के, आप लोगों में से किसी के फ्लैट में रहेंगे। यानी सीधे तौर पर कह रहे हैं कि भाई मैं त्याग रहा हूं, गद्दी भी और घर भी। केजरीवाल क्या कह रहे हैं, आइए एक बार आपको सुनवाते हैं, फिर उसके बाद चर्चा चल सीधा डिस्कशन करते हैं। अवधेश जी, केजरीवाल बातों को जिस तरीके से रखते हैं उन्हें कहा जाता है कि वो नैरेटिव क्रिएटर हैं, चर्चा क्या होगी वो तय कर सकते हैं। आज उन्होंने सीधे आरएसएस से सवाल पूछ लिए और पूछा कि क्या मोदी जी 75 के पार होने के बाद रिटायर होंगे कि नहीं होंगे, मोदी जी जो पार्टियां तोड़ रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। इसको आप कैसे देखते हैं? पहली बार बीजेपी को छोड़कर आरएसएस से कोई सवाल पूछ रहा है।
जब जब चुनाव प्रचार के लिए उनको सुप्रीम कोर्ट ने अंतरिम एक, एक समयबद्ध जमानत दिया था कि आप निकलिए, तो आने के बाद भी उन्होंने पहली बार बोला था अरे भाई वोट दे रहे हो, ये तो 75 साल में ये रिटायर होने वाले हैं, इसके बाद तो अमित शाह प्रधानमंत्री बन जाएंगे, जोगी जी को भी ये हटा देने वाले हैं। और ये रणनीति उन्होंने <laughs> अपनाई थी। देखिए, इस समय दिल्ली की राजनीति में यह है कि जो भारतीय जनता पार्टी है वो उस रूप में आम आदमी पार्टी का मुकाबला इतने समय में विधानसभा के स्तर पर नहीं कर पाई है, वो एक नेता भी नहीं खड़ा कर पाई है। जनता के बीच जाकर arvind kejriwal के विरुद्ध कोई आंदोलन खड़ा करने, क्योंकि दिल्ली की जो हालत है, दिल्ली में चलने वाले जानते हैं कि सड़कों की हालत वैसी हो गई है जो एक समय हमारे राज्य बिहार के लिए कहा जाता था। आप 100 गज भी जो है ये स्मूथ गाड़ी नहीं चढ़ के चल सकते हैं, जिस ढंग से गाड़ियों के मेंटेनेंस कॉस्ट बढ़ गए हैं, बसों के मेंटेनेंस कॉस्ट बढ़ गए हैं। तो इसमें जो आरएसएस और बाकी पुराने से उस सब से जुड़े हुए जो लोग हैं वो भाजपा की एक रीढ़ और ताकत है दिल्ली में और लंबे समय से हैं। तो arvind kejriwal ने बहुत सोची समझी रणनीति के तहत जो उन्होंने जेपी नड्डा जी ने जो बयान दिया, जो बयान किया, उनका इंटरव्यू था, उनको बताते हुए और ऐसे सारे सवाल उठाए हैं जिससे भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो संघ परिवार है उसके अंदर एक असमंजस पैदा हो आगामी चुनाव को देखते हुए कि ये बीजेपी के आपके साथ है। लेकिन arvind kejriwal अपने भाषण में अगर ये कहते ना कि मेरी पार्टी जरूर ऐसे आरएसएस के कार्यकर्ताओं के साथ है, आरएसएस के स्वयंसेवकों के साथ है, हम आपके साथ खड़े होंगे, तो शायद इस नैरेटिव का ज्यादा प्रभाव पड़ता।
बिल्कुल, यानी वो अब नैरेटिव बदलने पे लगे हैं। विजय त्रिवेदी जी, arvind kejriwal कह रहे थे कि मैं janta ki adalat में जाऊंगा, अगर ईमानदार होऊंगा तो आऊंगा। सवाल यह है कि क्या वोट डलने से यह तय हो जाएगा कि केजरीवाल ईमानदार हैं? और अगर वोट डलने से तय हो जाएगा केजरीवाल ईमानदार हैं, तो फिर आतिशी ये डरानी डरा क्यों रही है? मुख्यमंत्री बनने के बाद उनका पहला बयान यही था कि बिजली, बीजेपी वाले आपकी फ्री बिजली और फ्री पानी छीन लेंगे।
दो अलग अलग लड़ाई है। देखिए, हिंदुस्तान में डेमोक्रेटिक सिस्टम में एक पॉलिटिकल लड़ाई होती है कि यदि वहाँ पर वो चुनाव जीत जाते हैं तो वो अपने को एक मॉरली विक्ट्री के तौर पर कहेंगे भी जनता ने तो मुझे साफ कर दिया, दाग से हटा दिया है, और बीजेपी है जो वो साजिश रच रही थी, लेकिन वो जो साजिश है या जो भी आरोप है वो तो कोर्ट से ही तय होंगे, कोर्ट से उनको माफी मिल जाएगी तो उसके बाद वो जीत जाएंगे, मतलब निकल जाएंगे, तब वो बेदाग साबित होंगे। लेकिन एक डेमोक्रेटिक सिस्टम होता है। इसको दूसरी तरफ से देखिए, अभी लोकसभा चुनाव जब हुए तो केजरीवाल साहब ने कहा कि यदि जन, दिल्ली की जनता मुझे जेल से बाहर रखना चाहती है तो सातों सीटें जिता दे, लेकिन सातों सीटें नहीं जिताई तो भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि देख लो दिल्ली की जनता तो जेल में रखना चाहती है। ये भी इसका एक मतलब है ना, तो इसलिए
नहीं मतलब है, लेकिन क्या बीजेपी पहुंचा पाई वो मतलब?
नहीं, वो नहीं पहुंचा पाई, बीजेपी तो वहां पर पहुंचा नहीं पाई, और वो बीजेपी को सातों सीटें मिल गई, वो प्रधानमंत्री जी की वजह से मिल गई। इसमें क्योंकि आम आदमी पार्टी को कोई उस तरह से लोकसभा के लिए बड़ी पार्टी के तौर पर नहीं देखता, इसलिए उनकी हार वहां पर हो गई। और इसका मतलब अगर हम ये समझें कि आम आदमी पार्टी विधानसभा में नहीं आने वाली है तो ये गलतफहमी हो सकती है बहुत सारे लोगों की।
नहीं, लेकिन शायद ही किसी को गलतफहमी नहीं है सर, बिजली पानी बड़ा फैक्टर है।
पार्टी केजरीवाल साहब केजरीवाल साहब बड़ा नैरेटिव बनाने में बहुत मास्टर है, उनकी पूरी Politics ही नैरेटिव की है।
एक नैरेटिव बनाने मास्टर है, कैसे बना रहे एक बार पहले वो सुन लेते हैं, फिर चर्चा को आगे बढ़ाते हैं।
दस साल के बाद जब मैंने इस्तीफा दिया है, थोड़े दिन में मैं सीएम का बंगला छोड़ दूंगा। आज दिल्ली के अंदर मेरे पास घर भी नहीं है रहने के लिए। मेरे को कई लोग कहते हैं कैसा आदमी है यार तू, दस साल राजनीति करी, दस साल सीएम रह गया, दस साल में तो दस कोठियां बन जाती, दस घर बन जाते, दस प्लॉट बन जाते। मैंने कुछ नहीं कमाया दस साल के अंदर, केवल आपका आशीर्वाद कमाया, आपका प्यार कमाया है दस साल के अंदर। और उसी प्यार का नतीजा है आज जब मैं घर छोड़ूंगा मेरे पास इतने लोगों के फोन आ रहे हैं, इतने लोगों के मैसेज आ रहे हैं, जी मेरा घर ले लो, मेरा घर ले लो, मैं किराया नहीं लूंगा, मेरा घर ले लो। मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं। अभी श्राद्ध चल रहे हैं, श्राद्ध खत्म होने के बाद जैसे ही नवरात्रे शुरू होंगे मैं सीएम आवास छोड़ दूंगा और आप में से ही किसी के घर आके मैं आपके साथ रहना चालू कर दूंगा।
तो ईमानदारी का सर्टिफिकेट इस बात पर मांग रहे आरती जी, कह रहे दस साल में दस घर हो सकते थे, एक भी नहीं है। arvind kejriwal इस तर्क पर ईमानदार।
देखिए, मुझे लगता है जो कनेक्ट उनका लोगों के साथ है वो आज बहुत कम लीडर्स, जो मैं ऑपोजिशन की बात कर रही हूँ, उनमें से मैं कहूँगी सिर्फ केजरीवाल का इस तरह का कनेक्ट है।
बेशक ये उतनी बड़ी पार्टी नहीं है आम आदमी पार्टी अभी, लेकिन जो उन्होंने सर्टिफ हाँ
राष्ट्रीय पार्टी बन गई है,
राष्ट्रीय जी, बड़ी पार्टी
राष्ट्रीय पार्टी
वो
राष्ट्रीय पार्टी बन गई है।
पार्टी कहना शुरू कीजिए।
मतलब ठीक, लेकिन जितना जो उन्होंने अपने आप को सर्टिफिकेट दे दिया कि वो करप्शन फ्री है, इससे बढ़िया नैरेटिव और इससे कन्विंसिंग आर्ग्यूमेंट नहीं हो सकता है। एक तरफ आप जेल में है करप्शन चार्जेस पे और दूसरी तरफ आप ये कह रहे हैं मेरे पास तो घर भी नहीं है रहने के लिए, मैं तो आप लोगों के साथ रहूँगा। तो ये मुझे लगता है लोगों को ये कन्विंसिंग लगेगा। वैसे ही एक बहुत बड़ी जो जनता फ्री बिजली, पानी और जो भी बेनिफिट्स arvind kejriwal ने एज चीफ मिनिस्टर दिए, उनके लिए ये मैं कहूँगी कि मतलब ये बहुत ही इफेक्टिव नैरेटिव और आर्ग्यूमेंट है कि केजरीवाल की इमेज, हाँ हाँ।
नैरेटिव इफेक्टिव है केजरीवाल की इमेज। समीर चौगांवकर जी, सवाल तो यह है कि क्या जनता भ्रष्टाचार के मुद्दे पर वोट डालती है? क्योंकि दिल्ली में तो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, बिजली पानी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। सर्वाइवल के लिए अगर आपको बेनिफिट मिल जाता है बिजली सब्सिडी के तौर पे, वो एक बड़ा फैक्टर है। तो क्या भ्रष्टाचार सचमुच इतना बड़ा मुद्दा है जितना राजनीतिक पार्टियां प्रोजेक्ट करती हैं, या फिर भ्रष्टाचार को जनता ने ही एक्सेप्ट कर लिया है?
देखिए, केजरीवाल का भी मैं भाषण सुन रहा था, अभी जेल से छूटे हैं लेकिन एकदम फिट नजर आ रहे हैं, चेहरे पे चमक है, आवाज में दम है। जब पहली बार केजरीवाल जेल गए थे तो आतिशी पत्रकार वार्ता लेके कहती थी कि arvind kejriwal के खाने का ध्यान नहीं रखा जा रहा है, उनका वजन कम हो गया है, उनकी शुगर बढ़ गई है। तो मुझे लग रहा है कि मनीष सिसोदिया भी जेल से बाहर छूटे, वो भी एकदम स्वस्थ नजर आ रहे हैं। तो ये जो आरोप लग रहे थे कि तिहाड़ प्रशासन जानबूझ करके arvind kejriwal के स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रख रहा, मुझे लग रहा है
पर वो तो उनके दिल्ली सरकार के अंडर में ही है मंत्रालय।
नहीं, लेकिन कहा फिर भी आरोप लगा रहे थे ना लगातार कि नहीं रखा है।
नहीं नहीं, डायरेक्ट तो एम्स ने भी लिख के दी
देखिए वो
तिहाड़ जेल नहीं, वैसे मैं बताऊं,
थी।
बिल्कुल तो बिल्कुल
तिहाड़ जेल जो है वो दिल्ली सरकार के अंडर में है।
हाँ, दिल्ली सरकार के तहत।
तो एक बड़ा वो रहा arvind kejriwal का। देखिए, जहां तक भ्रष्टाचार की बात है, arvind kejriwal कह रहे हैं कि मैं दाग के साथ जीना नहीं चाहता। अगर arvind kejriwal को दाग की इतनी चिंता थी तो जिस दिन अरेस्ट हुए थे अगर वो उसी दिन इस्तीफा दे देते तो मुझे लग रहा है उनके कद के हिसाब से वो ज्यादा रहता। अब आप इस्तीफा तब दिया आपने जब आपको सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया आप फाइल साइन नहीं कर सकते, आप मुख्यमंत्री भवन नहीं जा सकते। जब मुख्यमंत्री के रूप में arvind kejriwal का लोग मैं काम नहीं कर सकता हूं, तो arvind kejriwal के सामने मजबूरी थी।
जी।
दूसरी बार मैं एक बात ये कहना चाहता हूं, जो भ्रष्टाचार पे आपने पूछा कि देखिए जनता भ्रष्टाचार पे वोट नहीं करती है। अगर हिंदुस्तान की जनता भ्रष्टाचार पे वोट करती तो इतने भ्रष्टाचारी जो कब इधर रहते हैं उधर रहते हैं, सब जो दलों में जाते हैं, चुनाव जीतते हैं, बड़े पद पे रहते हैं, और जनता तो हर नेता यह कहता है कि भाई ये तो अदालत तय करेगी।
जी, जो जीत जाता वो नेता है, भ्रष्टाचार पीछे की बात है।
वो तो जो भी भ्रष्टाचारी होता है वो ये कहता है कि मैं janta ki adalat में जाऊंगा, जनता से क्लीन चिट लूंगा।
ये ब्रेक लेना पड़ रहा है सर। हाँ,
लेकिन अगर आप भ्रष्टाचारी नहीं है तो आपको क्लीन चिट तो सुप्रीम कोर्ट से देना पड़ेगी।
क्लीन चिट तो सुप्रीम कोर्ट से ही मिलेगी।
जनता में आप, जनता कोर्ट में आप ये कह सकते हो कि भाई मैं ईमानदार रहा हूं, और जनता इस बात को तय नहीं करती कि आप भ्रष्ट हो कि नहीं।
समीर जी, हम्म,
जनता तो अपने नेता को वोट देती है, उसके ऊपर
जनता नेता तय करेगी भ्रष्ट है कि नहीं, वो नहीं। अब बात, हाँ एक लाइन।
एक लाइन जोड़ दूं मैं आपको कि वो हाँ। मुख्यमंत्री जी ने कहा, इसलिए मैंने कहा, मुख्यमंत्री जी ने कहा कि 10 साल में उनसे लोगों ने सवाल पूछा कि 10 साल राजनीति में रह ली तो 10 बंगले बन जाते। तो मैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का ये डिक्लेयर असेट्स डिक्लेरेशन है 2024 का, जिसमें उन्होंने कहा है owns no house no car.
हम्म।
तो उनको 25 साल हुए हैं सक्रिय राजनीति में,
तो प्रधानमंत्री जी के पास भी घर नहीं है।
दोनों एक जैसे हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन बार के मुख्यमंत्री, तीसरी बार के प्रधानमंत्री, हाँ बिल्कुल।
25 साल हो गए उनके, करीब करीब 25 साल हो गए उनके राजनीतिक जीवन।